दोस्तों, नज़र को बदलो तो नज़ारे बदल जाते हैं, सोच को बदलो तो सितारे बदल जाते हैं। कश्तियाँ बदलने की ज़रूरत नहीं, दिशा को बदलो तो किनारे खुद ब खुद बदल जाते हैं। किसी भी चीज़ की खूबसूरती उसको देखने वाले की नज़र में होती है। अमीरी गरीबी साधनों पर नहीं, विचारों और भावनाओं में रहती है। आइए ज़िंदगी को देखने के दो अलग-अलग नज़रियों को देखते हैं। एक बार एक धनी व्यक्ति अपने बच्चों को गरीबी और अमीरी का पाठ पढ़ाने के लिए एक गांव में लेके गया ताकि उसके बच्चे देख सकें कि गरीबी क्या होती है। अमीर व्यक्ति के साथ उसके दोनों पुत्र थे। गांव में एक पूरा दिन और एक रात बिताने के बाद अमीर व्यक्ति अपने बच्चों के साथ शहर लौट आया। घर आकर उसने अपने बच्चों से एक-एक कर उनका अनुभव जानने का प्रयास किया। वह अपने पहले पुत्र के पास गया और उसने पूछा, बेटा, तुम्हें कैसा लगा उस गांव में समय बिताकर, उनकी गरीबी देखकर? पिता की बात सुनकर पुत्र बोला, पिताजी, गरीबी बहुत ही भयानक है। उनके घर में ना ही कुत्ता है, ना ही स्विमिंग पूल है। उनके पास तो घूमने के लिए गार्डन भी नहीं है। वाकई में पिताजी, हम बहुत अमीर हैं। पिता ने अपने पहले पुत्र के जवाब को बड़े ही ध्यान से सुना और फिर उसने अपने दूसरे पुत्र से पूछा, बेटा, तुम्हें कैसा लगा उस गरीब गांव में समय बिताकर? पिता की बात सुनकर दूसरा पुत्र मुस्कुराते हुए बोला, पिताजी, हम लोग कितने गरीब हैं। हमारे पास एक कुत्ता है जबकि उनके पास चार चार हैं। हमारे पास एक छोटा सा स्विमिंग पूल है जबकि उनके घर के पीछे तो पूरी नदी है। हमारे पास घूमने के लिए एक छोटा सा गार्डन है जबकि उनके पास तो पूरा प्राकृतिक जंगल है। वाकई में पिताजी, हम बहुत गरीब हैं। पिता को अपने पुत्र की बात समझ आ गई और वह समझ गया कि जीवन में सारा खेल नज़रिए का है। हम चीज़ों को जिस नज़रिए से देखते हैं वह हमें वैसी ही लगती है। इसलिए दोस्तों, हमें हमेशा चीज़ों को सकारात्मक तरीके से ही देखना चाहिए। पानी का ग्लास आधा खाली है या आधा भरा हुआ, इसका फैसला हमें करना है।
दोस्तों, इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और ऐसे खूब सारे अच्छे और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और जल्दी से अपने सारे दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दीजिए।